नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ CLASS-12TH के HISTORY सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए और इस वीडियो में हम देखेंगे आपके चैप्टर नंबर 11 विद्रोह और राज का NCERT क्वेश्चंस का सॉल्यूशंस, जो होगा बहुत ही ज़्यादा इजी लैंग्वेज में, जिसे आप अच्छे से समझ सकेंगे और याद कर सकेंगे। तो बने रहें examachievement के साथ और शुरू करते हैं हम अपना पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है फ्रेंड्स, बहुत सारे स्थानों पर विद्रोही सिपाहियों ने नेतृत्व संभालने के लिए पुराने शासकों से क्यों आग्रह किया? तो इसका आंसर होगा 1857 ईस्वी की महान क्रांति, जिसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, सैनिक विद्रोह, हिंदू मुस्लिम, अ, संगठित षड्यंत्र आदि नामों से भी जाना जाता है, कि बिगुल सैनिकों ने बजाया और चर्बी वाले कारतूसों का मामला विद्रोह का तत्कालीन कारण बना। आपने पढ़ा होगा कि क्या अफवाह फैली हुई थी उन दिनों कि, अ, जो कारतूस थे उन पर सुअर और गाय की चर्बी का लेप चढ़ाया गया था और उन कारतूसों को चलाने के लिए उसके जो खोल थो, जो खोल उतारना होता था उसको मुंह से उतारना होता था, जिससे हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों की धार्मिक भावनाएं आहत होती थीं। और अंग्रेजी सरकार का ऐसा करने के पीछे धर्म परिवर्तन यानी कि ईसाई धर्म को अपनाना प्रमुख कारण माना जा रहा था। तो ये था इसके पीछे का एक रीज़न जिसने अ, 1857 के विद्रोह को या क्रांति को एक तरह से हवा दी। आगे देख लेते हैं, शीघ्र ही यह विद्रोह जन विद्रोह बन गया। लाखों कारीगरों, किसानों और सिपाहियों ने कंधे से कंधा मिलाकर एक वर्ष से भी अधिक समय तक ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध संघर्ष किया। विद्रोहियों का प्रमुख उद्देश्य था भारत से ब्रिटिश सत्ता को उखाड़ फेंकना। वास्तव में विद्रोही सिपाही भारत से ब्रिटिश सत्ता को समाप्त करके देश में 18वीं शताब्दी की पूर्व ब्रिटिश व्यवस्था की पुनर्स्थापना करना चाहते थे। ब्रिटिश शासकों ने भारतीय राजघरानों का अपमान किया था। साधनों के औचित्य अथवा अनौचित्य की कोई परवाह न करते हुए कहीं छल, कहीं बल, तो कहीं बिना किसी आड़ के ही आधिकारिक भारतीय राज्यों एवं रियासतों का विलय अंग्रेजी साम्राज्य में कर लिया था। परिणाम स्वरूप उनमें ब्रिटिश शासन के विरुद्ध घोर असंतोष व्याप्त हो गया था।
विशाल संसाधनों के स्वामी अंग्रेजों का सामना करने के लिए नेतृत्व और संगठन की अत्यधिक आवश्यकता थी। निसंदेह योग्य नेतृत्व और संगठन के बिना विद्रोह का कुशलतापूर्वक संचालन नहीं किया जा सकता था। इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए विद्रोही ऐसे लोगों की शरण में गए जो भारत में ब्रिटिश शासन की स्थापना से पहले नेताओं की भूमिका निभाते थे और जिन्हें नेतृत्व एवं संगठन में अच्छा अनुभव था। इसलिए विद्रोही सिपाहियों ने अनेक स्थानों पर पुराने शासकों को विद्रोह का नेतृत्व संभालने के लिए आग्रह किया। मेरठ में विद्रोह करने के बाद सिपाहियों ने तत्काल दिल्ली की ओर प्रस्थान कर दिया। दिल्ली मुगल साम्राज्य की राजधानी थी और मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय दिल्ली में निवास करता था। दिल्ली पहुँचते ही सिपाहियों ने वृद्ध मुगल सम्राट से विद्रोह का नेतृत्व संभालने का अनुरोध किया, जिसे सम्राट ने कुछ हिचकिचाहट के बाद स्वीकार कर लिया। इसी प्रकार कानपुर में सिपाहियों और शहर के लोगों ने पेशवा बाजीराव द्वितीय के उत्तराधिकारी नाना साहेब को अपना नेता बनाया। उनकी दृष्टि में नाना साहेब एक योग्य और अनुभवी नेता थे, जिन्हें नेतृत्व और संगठन का पर्याप्त अनुभव था। इसी प्रकार झांसी में रानी लक्ष्मीबाई, बिहार में आरा के स्थानीय जमींदार कुंवर सिंह और लखनऊ में अवध के नवाब वाजिद अली शाह के युवा पुत्र बिरजिस कादर को विद्रोह का नेता घोषित किया गया। पुराने शासकों को विद्रोह का नेतृत्व करने का आग्रह करके सिपाही विद्रोह को एक व्यापक जन आंदोलन बनाना चाहते थे। जनसाधारण को अपने पुराने शासकों से पर्याप्त लगाव था। उन्हें लगता था कि ब्रिटिश शासकों के अनुचित रूप से उन्हें उनकी सत्ता से वंचित कर दिया था। ऐसे शासकों का नेतृत्व उनके विरोध को शक्तिशाली और जनप्रिय बना सकता था। तो दोस्तों, आ जाते हैं अभी क्वेश्चन नंबर दो में। उन साक्ष्यों के बारे में चर्चा कीजिए जिनसे पता चलता है कि विद्रोही योजनाबद्ध और समन्वित ढंग से काम कर रहे थे। इसका आंसर होगा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के महान विद्रोह से संबंधित उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर विद्वान इतिहासकारों का विचार है कि विद्रोही योजनाबद्ध एवं समन्वित ढंग से काम कर रहे थे। भिन्न भिन्न स्थानों पर होने वाले विद्रोहों के प्रारूप में उपलब्ध समानता का मुख्य कारण विद्रोह की योजना एवं समन्वय में निहित था। लगभग सभी छावनियों में सिपाहियों द्वारा चर्बी वाले कारतूस के विरुद्ध विद्रोह किया जाना, मेरठ पर अधिकार करने के बाद विद्रोही सिपाहियों का तत्काल राजधानी दिल्ली की ओर प्रस्थान करना तथा मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय को नेतृत्व संभालने का आग्रह करना यह सिद्ध करता है कि विद्रोहियों की कार्य पद्धति योजनाबद्ध और समन्वित थी। प्रत्येक स्थान पर विद्रोह का घटनाक्रम लगभग एक जैसे था। उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर यह भलीभांति कहा जा सकता है कि भिन्न भिन्न छावनियों के सिपाहियों के मध्य अच्छा संचार संबंध स्थापित किया गया था। उदाहरण के लिए, जब मई के प्रारंभ में सातवीं अवध इरेगुलर कैवेलरी ने नए कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार कर दिया तो उन्होंने अड़तालीस नेटिव इन्फेंट्री को लिखा था कि हमने अपने धर्म की रक्षा के लिए यह फैसला लिया है और 48 इन्फेंट्री के आदेश की प्रतीक्षा कर रहे हैं। इससे स्पष्ट हो जाता है कि विभिन्न छावनियों के मध्य संचार के साधन विद्यमान थे। सिपाही अथवा उनके संदेशवाहक एक स्थान से दूसरे स्थान पर समाचारों को लाने और ले जाने का काम कुशलतापूर्वक कर रहे थे। परस्पर मिलने पर सिपाही केवल विद्रोह की योजना बनाते थे और उसी विषय में बातें करते थे। यद्यपि उपलब्ध दस्तावेजों के आधार पर यह कहना कठिन है कि विद्रोह की योजनाओं को किस प्रकार बनाया गया था और इनके योजनाकार कौन थे, किंतु उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर यह सुनिश्चित रूप से कहा जा सकता है कि विद्रोह की योजना सुनोजित, सुनियोजित रूप से की गई थी। चार्ल्स बॉल, जो विद्रोह के प्रारंभिक इतिहासकारों में से एक थे, उन्होंने उल्लेख किया है कि प्रत्येक रेजिमेंट के देसी अफसरों की अपनी पंचायतें होती थीं जो रात को आयोजित की जाती थीं। इन पंचायतों में विद्रोह संबंधी महत्वपूर्ण निर्णयों को सामूहिक रूप से लिया जाता था। उदाहरण के लिए विद्रोह के दौरान अवध मिलिट्री पुलिस के कैप्टन हियर्स की सुरक्षा का उत्तरदायित्व भारतीय सिपाहियों पर था। जिस स्थान पर कैप्टन हियर्स नियुक्त था, उसी स्थान पर इकतालीसवीं नेटिव इन्फेंट्री भी नियुक्त थी। इन्फेंट्री का तर्क था कि क्योंकि वे अपने सभी गोरे अफसरों को समाप्त कर चुके हैं, इसलिए अवध मिलिट्री को भी यह कर्तव्य है कि या तो वह हियर्स, जो कि वहाँ का अधिकारी था, उसको समाप्त कर दे या उसे कैद करके इकतालीसवीं नेटिव इन्फेंट्री को सौंप दे। किंतु मिलिट्री पुलिस ने इन दोनों दलीलों को स्वीकार नहीं किया। अतः यह निश्चय किया गया कि इस विषय के समाधान के लिए प्रत्येक रेजिमेंट के देसी अफसरों की एक पंचायत को बुलाया जाए। समकालीन साक्ष्यों में रात के समय कानपुर सिपाही लाइनों में आयोजित की जाने वाली इस प्रकार की पंचायतों का उल्लेख मिलता है। इन सभी लक्ष्यों से यह स्पष्ट होता है कि विद्रोही योजनाबद्ध और समन्वित ढंग से काम कर रहे थे। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। अठारह सौ सत्तावन के घटनाक्रम को निर्धारित करने में धार्मिक विश्वासों की किस हद तक भूमिका थी?
इसका आंसर होगा अठारह सौ सत्तावन के घटनाक्रम को निर्धारित करने में धार्मिक विश्वासों की अहम भूमिका थी। बैरकपुर की एक घटना ऐसी ही थी जिसका संबंध गाय और सुअर की चर्बी लिपटे कारतूसों से था। जब मेरठ छावनी में अंग्रेज अधिकारियों ने भारतीय सैनिक को चर्बी लिपटे कारतूस को मुंह से खोलने के लिए मजबूर किया तो मेरठ के सिपाहियों ने सभी फिरंगी अधिकारियों को मार दिया और हिंदू और मुसलमान सभी सैनिक अपने धर्म को भ्रष्ट होने से बचाने के तर्क के साथ दिल्ली आ गए। हिंदू और मुसलमानों को एकजुट होने और फिरंगियों का सफाया करने के लिए कई भाषाओं में अपीलें जारी की गईं। विद्रोह का संदेश कुछ स्थानों पर आम लोगों के द्वारा तो कुछ स्थानों पर धार्मिक लोगों के द्वारा फैलाया गया। उदाहरण के लिए मेरठ के बारे में इस प्रकार की खबर फैला दी कि वह हाथी पर सवार एक फकीर आता है जिससे सिपाही बार-बार मिलने आते हैं। लखनऊ में अवध पर कब्जे के बाद बहुत सारे धार्मिक नेता और स्वयंभू पैगंबर प्रचारक ब्रिटिश राज को समाप्त करने की अलख जगा रहे थे। सिपाहियों ने जगह-जगह छावनियों में कहलवाया कि यदि वे गाय और सुअर की चर्बी के कारतूसों को मुंह से लगाएंगे तो उनकी जाति और धर्म दोनों भ्रष्ट हो जाएंगे। अंग्रेजों ने सिपाहियों को बहुत समझाया, लेकिन वो टस से मस नहीं हुए। अठारह सौ सत्तावन के प्रारंभ में एक अफवाह यह भी जोरों पर थी कि अंग्रेज सरकार ने हिंदू धर्म और मुस्लिम धर्म को नष्ट करने के लिए एक साजिश रच ली है कि बाजार में मिलने वाले आटे में गाय और सुअर का चूरा अंग्रेजों ने मिलवा दिया है। लोगों में यह डर फैल गया कि अंग्रेज हिंदुस्तानियों को ईसाई बनाना चाहते हैं। कुछ योगियों ने धार्मिक स्थानों, दरगाहों और पंचायतों के माध्यम से इस भविष्यवाणी पर बल दिया कि प्लासी के सौ साल पूरे होते ही अंग्रेजों का राज 23 जून अठारह सौ सत्तावन को समाप्त हो जाएगा। कुछ लोग गांव में शाम के समय चपाती बंटवा कर यह धार्मिक शक फैला रहे थे कि अंग्रेजों का शासन किसी उथल-पुथल का संकेत है। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर है, विद्रोहियों के बीच एकता स्थापित करने के लिए क्या तरीके अपनाए गए? इसका आंसर होगा निम्न तरीके अपनाए गए, जिसमें कि पहला पॉइंट है गाय और सुअर की चर्बी के कारतूस, आटे में सुअर और गाय की हड्डियों का चूरा, प्लासी की लड़ाई के सौ साल पूरे होते ही भारत से अंग्रेजों की वापसी जैसी खबरों ने हिंदू मुसलमान की धार्मिक भावनाओं को समान रूप से उत्तेजित करके उन्हें एकजुट किया। अनेक स्थानों पर विद्रोहियों ने स्त्रियों और पुरुषों दोनों का सहयोग लिया ताकि समाज में लिंग भेदभाव कम हो सके। सेकेंड पॉइंट, हिंदू और मुसलमानों ने मिलकर मुगल सम्राट बहादुर शाह का आशीर्वाद प्राप्त किया, यानी कि उनका सहयोग और समर्थन दोनों प्राप्त किए ताकि विद्रोह को वैधता मिल सके।
और उसको बहादुर शाह जफर के नाम से चलाया जा सके। तीसरा, विद्रोहियों ने मिलकर अपने शत्रु फिरंगियों का सामना किया। उनके उन्होंने दोनों समुदायों में लोकप्रिय तीनों भाषाओं, हिंदी, उर्दू और फारसी में अपीलें जारी करी। चौथा, बहादुर शाह के नाम से जारी की गई घोषणा में मोहम्मद और महावीर दोनों की दुहाई देते हुए जनता ने इस लड़ाई में शामिल होने का आह्वान किया। दिलचस्प बात यह है कि आंदोलन में हिंदू और मुसलमानों के बीच खाई पैदा करने की अंग्रेजों द्वारा की गई कोशिशों के बावजूद ऐसा कोई फर्क नहीं दिखाई दिया। अंग्रेज शासन ने दिसंबर अठारह सौ सत्तावन में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में स्थित बरेली के हिंदुओं को मुसलमानों के खिलाफ भड़काने के लिए पचास हजार रुपये खर्च किए, लेकिन उनकी यह कोशिश नाकामयाब हो गई। पांचवा पॉइंट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक ऐसे युद्ध के रूप में पेश किया जा रहा था जिसमें हिंदुओं और मुसलमानों दोनों का नफा नुकसान बराबर था। इश्तहारों में अंग्रेजों से पहले के हिंदू मुस्लिम अतीत की ओर भी संकेत किया जाता था और मुगल साम्राज्य के तहत विभिन्न समुदायों के सह अस्तित्व को गौरवगान किया जाता था। विद्रोहियों ने कई संचार माध्यमों का प्रयोग किया। सिपाहियों या उनके संदेशवाहक एक दूसरे से दूसरे स्थान पर जा रहे थे। विद्रोहियों ने कार्यवाही को समरूपता, एक जैसी योजना और समन्वय स्थापित किया ताकि लोगों में एकता पैदा हो। अनेक स्थानों पर सिपाही अपनी लाइनों में रात के समय पंचायत करते थे, जहाँ सामूहिक रूप से कई फैसले लिए जाते थे। वे अपनी अपनी जाति और जीवन शैली के बारे में निर्णय लेते थे। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को और कानपुर के पेशवा नाना साहिब को हिंदू मुस्लिम और हिंदू सिपाहियों ने साहस और वीरता का प्रतीक बनाया ताकि सभी लोग एक मंच पर आकर ब्रिटिश राज्य के खिलाफ लड़ सकें। मुस्लिम शहजादों अथवा नवाबों की ओर से अथवा उनके नाम पर जारी की गई घोषणाओं में हिंदुओं की भावनाओं का भी आदर किया जाता था एवं उनका समान रूप से ध्यान रखा जाता था। नवा, सूदखोरों, सौदागरों और साहूकारों को बिना धार्मिक भेदभाव किए सभी लोगों ने मिलकर इसलिए लूटा ताकि पिछड़े और गरीब लोग उनसे बदला ले सकें और विद्रोहियों की संख्या आम लोगों के विद्रोह में शामिल होने से बढ़ सके। पॉइंट नंबर टेन, जन सामान्य को यह विश्वास दिला दिया गया कि अंग्रेज संपूर्ण भारत का ईसाईकरण करना चाहते हैं। इस प्रकार जन सामान्य को यह प्रेरणा दी गई कि सब एक होकर धर्म और जाति के भेदभाव को भूलकर अपनी अस्मिता के लिए ब्रिटिश शासन के विरुद्ध छेड़े गए संघर्ष में भाग लें।
क्वेश्चन नंबर पाँच देख लेते हैं फ्रेंड्स, अंग्रेजों ने विद्रोह को कुचलने के लिए क्या कदम उठाए? तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो नंबर वन, दिल्ली को कब्जे में लेने की अंग्रेजों की कोशिश जून अठारह सौ सत्तावन में बड़े पैमाने पर शुरू हुई, लेकिन यह मुहिम सितंबर के आखिर में आकर पूरी हो पाई। दोनों तरफ से जमकर हमले किए गए, दोनों पक्षों को भारी नुकसान उठाना पड़ा। इसकी एक वजह तो यह थी कि पूरे उत्तर भारत के विद्रोही राजधानी को बचाने के लिए दिल्ली आ गए थे। सेकंड, कानून और मुकदमे की सामान्य प्रक्रिया रद्द कर दी गई थी और यह स्पष्ट कर दिया गया था कि विद्रोही की केवल एक ही सजा हो सकती है और वो सजा होगी सजाए मौत। तीसरा, उत्तर भारत को दोबारा जीतने के लिए सेना की कई टुकड़ियों को रवाना करने से पहले अंग्रेजों ने उपद्रव शांत करने के लिए फौजियों की आसानी के लिए कानून पारित कर दिए थे। चौथा पॉइंट, मई और जून अठारह सौ सत्तावन में पास किए गए कानूनों के द्वारा न केवल समूचे उत्तर भारत में मार्शल लॉ लागू कर दिया गया, बल्कि फौजी अफसरों को यहाँ तक कि आम अंग्रेजों को भी ऐसे हिंदुस्तानियों पर मुकदमा चलाने और उनको सजा देने का अधिकार दे दिया गया जिन पर विद्रोह में सिर्फ शक था शामिल होने का। पॉइंट नंबर फाइव, नए विशेष कानूनों और ब्रिटेन से मंगाई गई नई सैन्य टुकड़ियों से लैस अंग्रेज सरकार ने विद्रोह को कुचलने का काम शुरू किया। विद्रोहियों की तरह वे भी दिल्ली के सांकेतिक महत्व को बखूबी समझते थे, लिहाजा उन्होंने दो तरफा हमला बोल दिया, एक तरफ कलकत्ता से और दूसरी तरफ पंजाब से दिल्ली की तरफ कूच हुआ। पॉइंट नंबर सिक्स, अंग्रेजों ने कूटनीति का सहारा लेकर शिक्षित वर्ग और जमींदारों को विद्रोह से दूर रखा। उन लोगों ने जमींदारों को जागीरें वापस लौटाने का आश्वासन दिया। पॉइंट नंबर सेवन, अंग्रेजों ने संचार साधनों पर अपना पूर्ण नियंत्रण बनाए रखा। परिणाम स्वरूप विद्रोह की सूचना मिलते ही वे उचित कार्यवाही करके विद्रोहियों की को विफल कर देते थे। दोस्तों अभी थोड़ा लॉन्ग क्वेश्चंस, निम्नलिखित पर एक लघु निबंध लिखिए और आपकी शब्द सीमा 250 से 300 वर्ड की होनी चाहिए। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका होगा, अवध में विद्रोह इतना व्यापक क्यों था? किसान, ताल्लुकदार और जमींदार उसमें क्यों शामिल हुए? तो इसका आंसर होगा, अवध में विद्रोह का व्यापक प्रसार हुआ और यह विदेशी शासन के विरुद्ध लोक प्रतिरोध की अभिव्यक्ति बन गया। किसानों, तालुकदारों और जमींदारों ने भी इसमें भाग लिया। अवध में विद्रोह का सूत्रपात लखनऊ से हुआ, जिसका नेतृत्व बेगम हजरत महल के द्वारा किया गया। बेगम ने 4 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को अपने अल्पवयस्क पुत्र बिरजिस कादर को अवध का नवाब घोषित करके अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष प्रारंभ कर दिया। अवध के जमींदारों, किसानों तथा सैनिकों ने बेगम से मदद मांगी। विद्रोहियों ने असीम वीरता का परिचय देते हुए 1 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को ब्रिटिश रेजिडेंसी को घेर दिया और शीघ्र ही संपूर्ण अवध में क्रांतिकारियों की पताका फहराने लगी। अवध में विद्रोह के व्यापक प्रसार का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण यह था कि इस क्षेत्र में ब्रिटिश शासन ने राजकुमारों, तालुकदारों, किसानों तथा सिपाहियों सभी को समान रूप से प्रभावित किया था। सभी ने अवध में ब्रिटिश शासन की स्थापना के परिणाम स्वरूप अनेक प्रकार की पीड़ाओं को अनुभव किया था। सभी के लिए अवध में ब्रिटिश शासन का आगमन एक दुनिया की समाप्ति का प्रतीक बन गया था। जो चीज़ें लोगों को बहुत प्रिय थीं, वे उनकी आंखों के सामने ही छिन्न भिन्न हो रही थीं। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह मानो उन सभी भावनाओं, मुद्दों, परंपराओं एवं निष्ठाओं की अभिव्यक्ति का स्रोत बन गया था। अवध के ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साम्राज्य में विलय से केवल नवाब ही अपनी गद्दी से वंचित नहीं हुए थे, अपितु इसने इन क्षेत्र पर ताल्लुकदारों को भी उनकी शक्ति, संपदा एवं प्रभाव से वंचित कर दिया था। उल्लेखनीय है, ताल्लुकदारों का चिरकाल से अपने क्षेत्र में महत्वपूर्ण स्थान था। अवध के संपूर्ण देहाती क्षेत्र में ताल्लुकदारों की जागीरें और किले थे। उनका अपने अपने क्षेत्र में जमीन और सत्ता पर प्रभावशाली नियंत्रण था। भारत में ब्रिटिश शासन की स्थापना से पहले ताल्लुकदारों के अपने किले और हथियारबंद सैनिक होते थे। कुछ बड़े ताल्लुकदारों के पास बारह हजार तक पैदल सिपाही होते थे। छोटे-छोटे ताल्लुकदारों के पास भी लगभग 200 सिपाही तो होते ही थे। अवध के विलय के तत्काल पश्चात ताल्लुकदारों के दुर्गों को नष्ट कर दिया गया तथा उनकी सेनाओं को भंग कर दिया गया। परिणाम स्वरूप ब्रिटिश शासन के विरुद्ध ताल्लुकदारों और जमींदारों का असंतोष अपनी चरम सीमा पर पहुंच गया। ब्रिटिश भू राजस्व नीति ने भी ताल्लुकदारों की शक्ति एवं प्रभुसत्ता को प्रबल प्रहार किया। अवध के अधिग्रहण के बाद ब्रिटिश शासन ने वहां भू राजस्व के एक मुस्त बंदोबस्त को लागू किया।
इस बंदोबस्त के अनुसार ताल्लुकदारों को केवल बिचौलिए अथवा मध्यस्थ ही माना गया, जिनके जमीन पर मालिकाना हक नहीं थे। इस प्रकार इस बंदोबस्त के अंतर्गत ताल्लुकदारों को उनकी जमीनों से वंचित किया जाने लगा। उपलब्ध शासकों से पता चलता है कि अधिग्रहण के पहले अवध के 67 प्रतिशत गांव ताल्लुकदारों के अधिकार में थे, किंतु एक मुस्त बंदोबस्त लागू हो जाने के बाद उनके अधिकार में केवल 38 प्रतिशत ही गांव रह गए थे। दक्षिण अवध के ताल्लुकदारों के 50 प्रतिशत से भी अधिक गांव उनके हाथों से निकल गए। ताल्लुकदारों को उनकी सत्ता से वंचित कर दिए जाने के कारण एक संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था नष्ट हो गई। किसानों को ताल्लुकदारों के साथ बांधने वाली निष्ठा और संरक्षण के बंधन नष्ट भ्रष्ट हो गए। उल्लेखनीय है कि यदि ताल्लुकदार जनता का उत्पीड़न करते थे तो विपत्ति की घड़ी में एक दयालु अभिभावक के समान वे उनकी देखभाल भी करते थे। अवध के अधिग्रहण के बाद मनमाने राजस्व आकलन एवं गैर लचीली राज व्यवस्था के कारण किसानों की स्थिति दयनीय हो गई। अब किसानों को ना तो विपत्ति की घड़ी में अथवा फसल खराब हो जाने पर सरकारी राजस्व में कमी की आशा की जाती थी और ना ही तीज त्योहारों पर किसी प्रकार की सहायता अथवा कल कर्ज मिल पाने की कोई उम्मीद होती थी। इस प्रकार किसानों में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध असंतोष बढ़ने लगा। किसानों के असंतोष का प्रभाव फौजी बैरकों तक भी पहुंचने लगा था, क्योंकि अधिकांश सैनिकों का संबंध किसान परिवारों से था। उल्लेखनीय है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में अवध के जिन क्षेत्रों में ब्रिटिश शासन को कठोर प्रतिरोध का सामना करना पड़ा, उन उन क्षेत्रों में संघर्ष की वास्तविक बागडोर ताल्लुकदारों एवं किसानों के हाथों में थी। अधिकांश ताल्लुकदारों की अवध के नवाब के प्रति गहरी निष्ठा थी। अतः वे लखनऊ जाकर बेगम हजरत महल के नेतृत्व में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध संघर्ष में शामिल हो गए। उल्लेखनीय है कि कुछ ताल्लुकदार तो बेगम की पराजय के बाद भी ब्रिटिश शासन के विरुद्ध संघर्ष में एकजुट रहे। इस प्रकार यह स्पष्ट हो जाता है कि किसानों, ताल्लुकदारों, जमींदारों तथा सिपाहियों के असंतोष ने अवध में इस विद्रोह की व्यापकता को विशेष रूप से प्रभावित किया था। क्वेश्चन नंबर सेवन, विद्रोही क्या चाहते थे? विभिन्न सामाजिक समूहों की दृष्टि में कितना फर्क था?
तो विद्रोही भारत से ब्रिटिश शासन सत्ता को उखाड़ फेंकना चाहते थे। विभिन्न सामाजिक समूह का एक सामान्य उद्देश्य से संघर्ष में भाग ले रहे थे और वह सामान्य उद्देश्य था भारत से ब्रिटिश शासन सत्ता को उखाड़ फेंकना। यही कारण था कि इस विद्रोह को अंग्रेजों के विरुद्ध एक ऐसे संघर्ष के रूप में प्रस्तुत किया गया जिसमें सभी लाभ हानि के समान रूप से भागीदार थे। वास्तव में ब्रिटिश शासन के अधीन भारतीय समाज के प्रत्येक वर्ग के हितों को हानि पहुंचती थी, अतः उनमें ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध असंतोष चरम सीमा पर पहुंच गया था। विभिन्न सामाजिक समूह अपने अपने हितों की रक्षा के लिए विद्रोहों में सम्मिलित हुए थे, अतः एक सामान्य उद्देश्य होते हुए भी उनकी दृष्टि में अंतर था। शासक एवं शासक वर्ग से संबंधित लोग जैसे मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, पेशवा बाजीराव द्वितीय के उत्तराधिकारी नाना साहब, अवध की बेगम हजरत महल, आरा के राजकुंवर सिंह, जाट नेता शाह हमल, बड़े बड़े जागीरदार और ताल्लुकदार भारत से ब्रिटिश सत्ता को उखाड़ कर अपने अपने राज्यों एवं जागीरों को पुनः प्राप्त करना चाहते थे। ब्रिटिश प्रशासकों ने साधनों के औचित्य अथवा अनौचित्य की कोई परवाह न करते हुए कहीं छल, कहीं बल तो कहीं बिना किसी आड़ के ही आधिकारिक भारतीय राज्यों एवं रियासतों का विलय अंग्रेजी साम्राज्य में कर लिया था। ब्रिटिश प्रशासन ने जमींदारी बंदोबस्त के अंतर्गत भू राजस्व के रूप में विशाल धनराशि जमींदारों पर थोप दी। बकाया लगान के कारण उनकी जागीरों को नीलाम कर दिया जाता था। किसी जनाना नौकर अथवा गुलाम के द्वारा दायर किए गए मुकदमे में भी उन्हें अदालत में उपस्थित होना पड़ता था। उन्हें स्कूलों, अस्पतालों, सड़कों आदि के लिए विशाल धनराशि चंदे के रूप में देनी पड़ती थी। ब्रिटिश शासन के समाप्त हो जाने से उन्हें इन सभी समस्याओं से छुटकारा मिल सकता था। भारतीय व्यापारी भी ब्रिटिश शासन से संतुष्ट नहीं थे। सरकार की व्यापारिक चुंगी, कर तथा परिवहन संबंधी नीतियां भारतीय उद्योगपतियों और व्यापारियों के हितों के विरुद्ध थी। देश के आंतरिक एवं बाह्य व्यापार पर विदेशी उद्योगपतियों का नियंत्रण था। व्यापारी चाहते थे उन्हें आंतरिक और बाह्य व्यापार में विदेशी व्यापारियों के समान ही सुविधाएं प्राप्त हों तथा उनके परंपरागत लेन देन के ढंग और बहीखातों में किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप ना किया जाए।
किसान चाहते थे भू राजस्व की दर उदार हो, कर संग्रह के साधन कठोर ना हो, भुगतान न कर पाने की स्थिति में उनकी भूमि को नीलाम न किया जाए। वे चाहते थे सरकार जमींदारों और महाजनों के शोषण एवं अत्याचारों से किसानों की रक्षा करे तथा कृषि को उन्नत और गतिशील बनाया जाए। ब्रिटिश प्रशासन की आर्थिक नीतियों ने भारत के परंपरागत आर्थिक ढांचे को नष्ट करके भारतीय दस्तकारों एवं कारीगरों की दशा को दयनीय बना दिया था। इंग्लैंड में निर्मित वस्तुओं को लाकर यूरोपीय ने भारतीय बुनकरों, लोहारों, मचीसियों आदि को बेरोजगार कर दिया था। भारतीय कारीगरों और दस्तकारों को विश्वास था कि भारत से ब्रिटिश शासन समाप्त कर दिए जाने पर निश्चित रूप से उनकी स्थिति बेहतर होगी, उनके उत्पादों की मांग बढ़ जाएगी और उन्हें राजाओं और अमीरों की सेवा में नियुक्त कर दिया जाएगा। इसी प्रकार सरकारी कर्मचारी चाहते थे कि उनके साथ सम्मानजनक बर्ताव किया जाए, उन्हें प्रशासनिक एवं सैनिक सेवाओं में प्रतिष्ठा और धन वाले पदों पर नियुक्त किया जाए तथा अंग्रेजों के समान वेतन एवं शक्तियाँ प्रदान की जाएं। उन्हें लगता था कि देश में बादशाही सरकार की स्थापना हो जाने से उनकी इन सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। पंडित, फकीर एवं अन्य ज्ञानी व्यक्ति भी ब्रिटिश शासन के विरोधी थे। उन्हें लगता था ब्रिटिश प्रशासक उनके धर्म को नष्ट करके उन्हें ईसाई बना देना चाहते हैं। ब्रिटिश सत्ता को भारत से उखाड़कर वे भारतीय धर्म एवं संस्कृति की रक्षा करना चाहते थे। वास्तव में विद्रोही भारत से ब्रिटिश सत्ता को समाप्त करके देश में 18वीं शताब्दी की पूर्व ब्रिटिश व्यवस्था की पुनः स्थापना करना चाहते थे। यही कारण था कि उन्होंने ब्रिटिश शासन के पतन के बाद दिल्ली, लखनऊ और कानपुर जैसे स्थानों में एक प्रकार की सत्ता एवं शासन संरचना की स्थापना का प्रयास किया। दोस्तों देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विषय में चित्रों से क्या पता चलता है? इतिहासकार इन चित्रों को किस प्रकार विश्लेषित करते हैं? इसका आंसर होगा विद्रोह की अवधि में तथा उसके बाद भी अंग्रेजों एवं भारतीयों द्वारा विद्रोह के संबंधित अनेक विषयों का चित्रांकन किया गया। इनमें से अनेक चित्र पेंसिल निर्मित रेखाचित्र, उत्कीर्ण चित्र, पोस्टर, कार्टून और बाजार प्रिंट आज उपलब्ध हैं। ये चित्रांकन विद्रोह की विभिन्न छवियां हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं। पाठ्य पुस्तक में दिए गए कुछ महत्वपूर्ण चित्रों के आधार पर यह जानने का प्रयास करेंगे कि इतिहासकार इन चित्रों का विश्लेषण किस प्रकार करते हैं।
विद्रोह के संबंध में अंग्रेजों द्वारा बनाए गए चित्रों में अंग्रेजों को बचाने वाले एवं विद्रोहियों को कुचलने वाले अंग्रेज नायकों का अभिनंदन रक्षकों के रूप में किया गया है। इस संबंध में टॉमस टॉमस जॉन्स बार्कर द्वारा अठारह ईस्वी में निर्मित चित्र द रिलीफ ऑफ लखनऊ यानी कि लखनऊ की राहत विशेष रूप से उल्लेखनीय है। यह सर्वविदित है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का संभवतः सर्वाधिक भयंकर रूप अवध की राजधानी लखनऊ में देखने मिला था। विद्रोही सैनिकों द्वारा लखनऊ का घेरा डाल दिए जाने पर लखनऊ के कमिश्नर हेनरी लॉरेंस ने सभी ईसाइयों को इकट्ठा करके उनके साथ अत्यधिक सुरक्षित रेजिडेंसी में शरण ले ली थी। रेजिडेंसी पर विद्रोहियों के आक्रमण में हेनरी लॉरेंस की तो मृत्यु हो गई, किंतु कर्नल इंग्लिश ने किसी प्रकार से रेजिडेंसी को सुरक्षित रखा। अंत में कॉलिन कैंपबेल और जेम्स आर्टम की संयुक्त सेनाओं ने ब्रिटिश रक्षक सेना को घेरे से छुड़ाया और विद्रोहियों को पराजित करके लखनऊ पर अधिकार स्थापित कर लिया। अंग्रेजों ने अपने विवरणों में लखनऊ पर अपने पुनः अधिकार का उल्लेख ब्रिटिश शक्ति के वीरतापूर्वक प्रतिरोध एवं निर्विवाद विजय के प्रतीक के रूप में किया। जॉन्स पार्कर के इस चित्र में कॉलिन कैंपबेल के आगमन पर प्रसन्नता के समारोह का अंकन किया गया है। चित्र के मध्य में तीन ब्रिटिश नायकों कैंपबेल, ऑट्रम तथा हैवलॉक को दिखाया गया है। उनके आसपास खड़े लोगों के हाथों से संकेतों से दर्शक का ध्यान बरबस ही चित्र के मध्य भाग की ओर आकर्षित हो जाता है। ये नायक जिस स्थान पर खड़े हैं वहाँ पर पर्याप्त उजाला है। इसके अगले भाग में परछाइयाँ हैं और पिछले भाग में टूटा फूटा रेजिडेंसी दृष्टिगोचर होता है। चित्र के अगले भाग में दिखाए गए शव और घायल इस घेराबंदी में हुई मारकाट के साक्षी हैं। मध्य भाग में अंकित घोड़ों के विजयी चित्र ब्रिटिश सत्ता पर नियंत्रण की पुनः स्थापना के प्रतीक हैं। इन चित्रों का प्रमुख उद्देश्य अंग्रेज जनता में अपनी सरकार की शक्ति के प्रति विश्वास उत्पन्न करना था। इस प्रकार के चित्रों से यह स्पष्ट संकेत मिलता है कि संकट समाप्त हो चुका था, विद्रोह का दमन किया जा चुका था और अंग्रेज अपनी सत्ता की पुनः स्थापना में सफलता प्राप्त कर चुके थे। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के सैनिक विद्रोह के दो वर्ष बाद जोसेफ नोएल पैटन द्वारा बनाए गए चित्र इन मेमोरियम में चित्रकार का प्रमुख उद्देश्य विद्रोह की अवधि में अंग्रेजों, विशेष रूप से महिलाओं और बच्चों की असहायता को प्रकट करना था। इस चित्र में अंग्रेज महिलाओं और बच्चों को एक घेरे में एक दूसरे से लिपटा हुआ चित्रित किया है। उन्हें पूर्ण रूप से असहाय और मासूम दिखाया गया है। उनके चेहरे के भावों से ऐसा लगता है मानो वे किसी भयानक घड़ी की आशंका से ग्रस्त हों। उन्हें देखकर लगता है जैसे वे पूरी तरह से आशाविहीन होकर अपने अपमान, हिंसा और मौत की प्रतीक्षा कर रहे हों। चित्र को ध्यानपूर्वक देखने से पता लगता है कि इसमें भयंकर हिंसा का चित्रण नहीं किया गया है, उसकी तरफ केवल संकेत किया गया है। चित्रकार की यह कल्पना दर्शकों को अंदर तक झकझोर डालती है। वे गुस्से और बेचैनी के भावों से उबलने लगते हैं और प्रतिशोध लेने के लिए स्वयं को तैयार कर लेते हैं। इस प्रकार के चित्रों में विद्रोहियों को दिखाया नहीं गया है, तथापि उनका प्रमुख उद्देश्य विद्रोहियों की हिंसकता एवं बर्बरता को प्रकट करना है। इन मेमोरियल नामक इस चित्र की पृष्ठभूमि में ब्रिटिश सैनिकों को रक्षक के रूप में आगे बढ़ते हुए दिखाया गया है। कुछ चित्रों में अंग्रेज महिलाओं का चित्रांकन वीरता की साकार प्रतिमा के रूप में किया गया है। इन चित्रों में वे वीरतापूर्वक स्वयं अपनी रक्षा करते हुए दिखाई गई हैं। उदाहरण के लिए पाठ्य पुस्तक के चित्र 11.3 में मिस व्हीलर को वीरता की साकार प्रतिमा के रूप में भारतीय सिपाहियों से वीरतापूर्वक अपनी रक्षा करते हुए दिखाया गया है। वह दृढ़तापूर्वक विद्रोहियों के मध्य खड़ी दृष्टिगोचर होती हैं और अकेले ही विद्रोहियों को मौत के घाट उतारते हुए अपने सम्मान की रक्षा करती हैं। अन्य ब्रिटिश चित्रों के समान इस चित्र में भी विद्रोहियों को बर्बर दानवों के रूप में चित्रित किया गया है। चित्र में चार हष्ट-पुष्ट व्यक्ति हाथों में तलवारें और बंदूकें लिए हुए एक अकेली महिला पर वार करते हुए दिखाए गए हैं। वास्तव में इस चित्र में अपने सम्मान और जीवन की रक्षा के लिए एक महिला के वीरतापूर्वक संघर्ष के माध्यम से चित्रकार ने एक गहरे धार्मिक विचार का प्रस्तुतिकरण किया है। इसके अंतर्गत विद्रोहियों के विरुद्ध संघर्ष को ईसाइयत की रक्षा के संघर्ष के रूप में दिखाया गया है। चित्र में बाइबल को भूमि पर गिरा हुआ दिखाया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन, एक चित्र और एक लिखित पाठ को चुनकर किन्हीं दो स्रोतों की पड़ताल कीजिए और इसके बारे में चर्चा कीजिए कि उनसे विजेताओं और पराजितों के दृष्टिकोण के बारे में क्या पता चलता है।
तो इसका आंसर होगा, यदि हम प्रस्तुत अध्ययन में दिए गए एक चित्र और एक लिखित पाठ का चुनाव करके उनका परीक्षण करते हैं तो उनसे पता लगता है कि विद्रोह के विषय में विजेताओं अर्थात अंग्रेजों और पराजितों अर्थात भारतीयों के दृष्टिकोण में भिन्नता थी। पहला पॉइंट होगा, यदि हम पाठ्यपुस्तक के चित्र 11.18 का परीक्षण करते हैं तो स्पष्ट हो जाता है कि अंग्रेजों ने जिस संघर्ष को एक सैनिक विद्रोह मात्र कहा, भारतीयों के लिए ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध छेड़ा गया भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम था, जिसका प्रमुख उद्देश्य देश को विदेशी प्रभुत्व से मुक्त करवाना था। झांसी में विद्रोह का नेतृत्व रानी झांसी रानी लक्ष्मीबाई ने किया था। इस चित्र में रानी लक्ष्मीबाई को वीरता की साकार प्रतिमा के रूप में चित्रित किया गया। उल्लेखनीय है कि झांसी में महिलाओं ने पुरुषों के वेश में शस्त्र धारण कर ब्रिटिश सैनिकों से डटकर मुकाबला किया। रानी लक्ष्मीबाई शत्रुओं का पीछा करते हुए ब्रिटिश सैनिकों के मौत के घाट उतारते हुए निरंतर आगे बढ़ती रहीं और अंत में मातृभूमि के लिए अपने प्राणों की बलि दे दी। लक्ष्मीबाई की यह वीरता देशभक्तों के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बन गई। चित्र में रानी को वीरता की साकार प्रतिमा के रूप में चित्रित किया गया है तथा वीरता की सराहना में सराहना में अनेक कविताओं की रचना की गई। लोक छवियों में झांसी की यह रानी अन्याय एवं विदेशी सत्ता के दृढ़ प्रतिरोध की प्रतीक बन गई। रानी की वीरता का गौरव गान करते हुए सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा लिखी गई पंक्तियाँ, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, देश के बच्चे बच्चे की जुबान पर आ गई। सेकंड है पाठ्य पुस्तक में दिया गया स्रोत सात और अवध के लोग उत्तर से जोड़ने वाली संचार लाइन पर जोर बना रहे हैं। अवध के लोग गांव वाले हैं, ये यूरोपियों की पकड़ से बिल्कुल बाहर हैं। पल भर में बिखर जाते हैं, पल भर में फिर जुट जाते हैं। शासकीय अधिकारियों का कहना है कि इन गांव वालों की संख्या बहुत बड़ी है, उनके पास बाकायदा बंदूकें हैं। इस परीक्षण से पता चलता है कि अवध में विद्रोह का व्यापक प्रसार हुआ था और यह विदेशी शासन के विरुद्ध लोक प्रतिरोध की अभिव्यक्ति बन गया था। उल्लेखनीय है, इस क्षेत्र में ब्रिटिश शासन ने राजकुमारों, ताल्लुकदारों, किसानों एवं सिपाहियों सभी को समान रूप से प्रभावित किया था। सभी ने अवध में ब्रिटिश शासन की स्थापना के परिणाम स्वरूप अनेक प्रकार की पीड़ाओं को अनुभव किया।
सभी के लिए अवध में ब्रिटिश शासन का आगमन एक दुनिया की समाप्ति का प्रतीक बन गया था। जो चीज़ें लोगों को बहुत प्रिय थीं, वे उनकी आंखों के सामने छिन्न भिन्न हो रही थीं। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह मानो उनकी सभी भावनाओं, मुद्दों, परंपराओं एवं निष्ठाओं की अभिव्यक्ति का स्रोत बन गया था। अवध में तालुकदारों को उनकी सत्ता से सत्ता से वंचित कर दिए जाने के कारण एक संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था नष्ट हो गई थी। किसानों को तालुकदारों के साथ बांधने वाले निष्ठा और संरक्षण के बंधन नष्ट भ्रष्ट हो गए थे। उल्लेखनीय है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में अवध के जिन जिन क्षेत्रों में ब्रिटिश शासन को कठोर प्रतिरोध का सामना करना पड़ा, वहाँ वहाँ संघर्ष की वास्तविक बागडोर तालुकदारों एवं किसानों के हाथों में थी। हमें याद रखना चाहिए कि अधिकांश सैनिकों का संबंध किसान परिवारों से था। यदि सिपाही अपने अफसरों के आदेशों की अवहेलना करके शस्त्र उठा लेते थे तो तत्काल ही उन्हें ग्रामों से अपने भाई बंधुओं को सहयोग प्राप्त हो जाता था। इस प्रकार अवध में विद्रोह का व्यापक प्रसार हुआ। इस विद्रोह में किसानों ने सिपाहियों के कंधों से कंधा मिलाकर ब्रिटिश शासन के विरुद्ध संघर्ष किया। तो दोस्तों, ये था NCERT क्वेश्चंस का solution चैप्टर नंबर 11 विद्रोह और राज के लिए। दोस्तों, इसको मैंने बहुत ही इजी लैंग्वेज में यहाँ पर आपको डिस्क्राइब किया है। आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगा और आप एग्ज़ाम में मैक्सिमम मार्क्स अचीव कर पाएंगे। इसी के साथ दोस्तों, इस तरह की और वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करें examachievement को।